शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ, आम आदमी पार्टी के पूर्व विधायक Vinod Kumar Binny आज बीजेपी में शामिल हो जाएंगे। अब से करीब आधे घंटे बाद यानी शाम चार बजे बिन्नी के बीजेपी में शामिल होने का ऐलान हो जाएगा। Vinod Kumar Binny ने कल दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष सतीश उपाध्याय से मुलाकात की थी और उसके बाद ये तय हो गया था कि बीजेपी में आएंगे और आज वो बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। करीब चार बजे ये कार्यक्रम होगा जब उन्हें पार्टी में ऑफिशियली शामिल कर लिया जाएगा। बिन्नी ने दिल्ली विधानसभा का पिछला चुनाव आम आदमी पार्टी से लड़ा था। वो लक्ष्मीनगर सीट से चुनाव जीत भी गए, लेकिन बाद में Arvind Kejriwal से मतभेद होने के बाद उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी और आज वो बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। पहले केजरीवाल के साथ लोकपाल के मुद्दे पर आंदोलन करने वाली किरण बेदी ने बीजेपी का दामन थामा, फिर आम आदमी पार्टी की पूर्व नेता Shazia Ilmi बीजेपी में शामिल हुई और अब आम आदमी पार्टी के ही पूर्व विधायक Vinod Kumar Binny BJP ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे साथ और जानकारी के साथ हमारे संवाददाता आनंद प्रकाश पांडे इस वक्त जुड़ गए हैं। आनंद, यहाँ मानना होगा कि आम आदमी पार्टी की जो बगावत है उसका सीधा सीधा फायदा बीजेपी को मिल रहा है। मास्टर स्ट्रोक यहाँ पर बीजेपी ने चला है, लेकिन आ, सवाल ये भी उठता है कि किस तरह की नेगोशिएशन बीजेपी के साथ हुई है, किस फॉर्मूले के तहत बिन्नी बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, चुनाव लड़ेंगे?
जी बिल्कुल, जाहिर तौर पर बीजेपी ने सोची समझी रणनीति के तहत आम आदमी पार्टी के जो पुराने लोग थे, जो कभी Arvind Kejriwal के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करते थे, उनको अपने पाले में लाने की जो कोशिश शुरू की थी, आज वो बिन्नी के रूप में एक कदम और आगे बढ़ रही है। और जाहिर तौर पर बीजेपी चाहती है कि उसका जो फोकस है वोटर्स की रहे, बूथ लेवल के वोटर्स तक रहे, वहां तक पहुंचे, जनता के बीच पहुंचे। और बाकी Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी जो आरोप लगा रही है उसका जवाब उन्हीं की पार्टी से बीजेपी में आए हुए लोग जैसे कि किरण बेदी, Shazia Ilmi, Vinod Kumar Binny जैसे लोग दें। और पार्टी को लगता है कि अगर ऐसे लोग बीजेपी नेता की बजाय अगर ये लोग उसका जवाब देंगे, Arvind Kejriwal को काउंटर करेंगे, उनके आरोपों का जवाब देंगे, तो जनता पर भरोसा होगा कि हाँ Arvind Kejriwal झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि उनके साथ के रहे वाले लोग भी उनको काउंटर कर रहे हैं। और जहां तक भूमिका का सवाल है, शाजिया ने साफ कर दिया कि चुनाव नहीं लड़ेगी। हाँ, ये जरूर है कि वो चाहती थी कि चुनाव लड़ना, आरके पुरम सीट वो उन्होंने अपनी प्रेफरेंस बताई थी बीजेपी के नेताओं को, लेकिन चूंकि वो सीट बीजेपी की सीटिंग सीट है, वहां से बीजेपी का विधायक लिया जाए पार्टी ने उस पर उनको मना किया कि नहीं आपको हम वहां से नहीं दे सकते। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम प्रचार करेंगे, Arvind Kejriwal उनकी पार्टी को एक्सपोज करेंगे।
जी।
बिन्नी भी चाहते थे कि चुनाव लड़े, उन्होंने पहले भी बीजेपी के नेताओं जो उनकी बातचीत चल रही थी उसमें उन्होंने कहा था कि वो चाहते हैं कि नई दिल्ली सीट से Arvind Kejriwal के खिलाफ कोई चुनौती दें, लेकिन पार्टी ने उसके लिए भी उनको फिलहाल आश्वासन नहीं दिया है।
जी।
लिहाजा फिलहाल उनकी जो भूमिका रहेगी, आप कैंपेन करिए, आप आम आदमी पार्टी जो आरोप लगा रही है बीजेपी पे उसका जवाब दीजिए और उनके खिलाफ खुलासे करिए।
बिल्कुल, यहाँ पर बेशक Vinod Kumar Binny ने अपनी महत्वाकांक्षा आगे रखी है, लेकिन बीजेपी किस तरह से उन्हें मौका देगी और किस तरह की भूमिका रहेगी ये शाम चार बजे साफ हो जाएगा जब उन्हें ऑफिशियली पार्टी में शामिल किया जाएगा।